यहाँ पे जो कुल वैकेंसी है वो अभी के लिए साढ़े सात हजार है, बाद में बढ़ भी सकते हैं। और साथ ही साथ जो पेमेंट स्केल शुरुआत होती है पच्चीस हजार पांच सौ से एक लाख इक्यानवे हजार एक सौ तक की जो आपका पेमेंट स्केल हो सकता है। जी हाँ guys, combined graduate level examination की एसएससी की ओर से जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन प्रकाश किया गया, हम आज उसके बारे में चर्चा करेंगे। पूरा डिटेल वन बाय वन यहाँ पे डिस्कस करेंगे, तो वीडियो के साथ बने रहना एंड तक। अगर आपने किसी दूसरे वीडियो देख भी चुके होंगे तो इस वीडियो से मैंने आपको सभी चीजें बताऊंगा और साथ में जो एडमिशन जो डायरेक्ट अप्लाई लिंक है वो भी देने वाला हूँ। साथ में ये जो पीडीएफ आप देख रही हो यहाँ पर डिटेल बताया गया है इन सब के बारे में, इसको भी हम जो है एक एक करके सभी चीजों को डिस्कस करेंगे। सबसे पहली बात कि यहाँ पे एसएससी की ओर से ये जो नोटिफिकेशन है इसमें बताया जाता है combined graduate level examination. Graduate level examination that's mean कि यहाँ पे जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन होना चाहिए वो कम से कम आपका जो है ग्रेजुएट लेवल होना चाहिए। और ये जो वैकेंसी है ये ऑल ओवर India का वैकेंसी है, तो कोई भी स्टेट से आप इस वीडियो को देख रही हो तो आखिर तक इस वीडियो को देख लीजिएगा, आपका बेहद काम के आने वाला है ये वीडियो। चलिए हम आगे बात करते हैं। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हो ये रहा नोटिफिकेशन, और ये नोटिफिकेशन जो है कुल अगर आप देखेंगे तो ये पिचहत्तर पेज का नोटिफिकेशन है, 75 पेज है इस नोटिफिकेशन के अंदर। इस नोटिफिकेशन को पढ़ने के बाद आप इन सभी चीजों को अंडरस्टैंड कर पाएंगे कि यहाँ पर आपका एज लिमिट क्या होना चाहिए, आप कौन सी पद के लिए अप्लाई करने के लिए योग्य है, आपको मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन मैंने पहले ही बता चुका हूं कि आपका ग्रेजुएट होना चाहिए, साथ में आप जिस पद के लिए अप्लाई करेंगे उसका पेमेंट स्केल क्या होना चाहिए, साथ में आपको यहाँ पे कौन-कौन सी वैकेंसी है यानी कौन-कौन सी पद है उसके बारे में भी जानकारी मिल जाएगा। और आखिर में आपको ये भी पता लग जाएगा कि आप ऑनलाइन अप्लाई करना चाहेंगे तो वो आप कैसे करेंगे, राइट। तो देखिए यहाँ पर मैं अगेन आपको बता दूं कि ये जो पेज है, ये पेज मैं फिर से आपको बता दूं कि यहाँ पे जो पीडीएफ है वो 75 पेजेस का है, यानी अगर आपको ये सभी चीजें जानना है तो आपको ये 75 पेज की पीडीएफ को अच्छी तरीके से अंडरस्टैंड करना होगा। लेकिन इसका ऑल्टरनेटिव हम लोगों ने आप लोगों के लिए बना के रखे हैं। आपको आपका ब्राउजर ओपन करना है, किसी भी ब्राउजर ओपन कीजिए, मैं हमेशा क्रोम ब्राउजर प्रेफर करता हूं, तो आप क्रोम ब्राउजर ओपन कर लीजिए। और क्रोम ब्राउजर ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर टाइप करना होगा, देखिए S A R K A R I J O B H E R E, उसके बाद एक डॉट, उसके बाद सी ओ एम लगा के आप इसको सर्च कर दीजिए। जैसे आप इसको सर्च कर देंगे, देखिए इस पेज पे आ जा, इस वेबसाइट के अंदर आप आ जाएंगे और इस वेबसाइट को थोड़ा सा स्क्रॉल करने के बाद अभी टॉप में आपको ना उन हाई डिमांड जितने भी सारे जॉब है उसका लिस्ट दिखाया जाता है। जैसे फॉर एग्जांपल आप देखिए यहाँ पे एसएससी सीजीएल के लिए यहाँ पे अलग से एक टैब बना के रखा गया है। सीआरपीएफ के अंदर जो आने वाला वैकेंसी है यानी एक लाख उनतीस हजार का वैकेंसी, उसके बारे में भी यहाँ पे चर्चा की गई है। साथ में एसबीआई के अंदर भी जो रिक्रूटमेंट चली है उसके बारे में चर्चा किया गया है। लेकिन आपको क्लिक करना होगा SSC CGL Recruitment 2023 के अंदर। आप जैसे इसके अंदर आप क्लिक करेंगे, देखिए आपके सामने कुछ इस तरीके से पेज ओपन होता है, राइट। अब इस पेज में आपको थोड़ा सा नीचे आना है और जैसे नीचे आएंगे देखिए यहाँ पे एक टेबल फॉर्मेट होता है। इस टेबल फॉर्मेट के अंदर ही आपको सभी डिटेल बताया जाता है। मैं आपको एक एक करके बता देता हूं, लेकिन उससे पहले आप ओवरव्यू देख लीजिए। थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट डेट मिलेगा, वैकेंसी डिटेल्स मिलेगा, पे स्केल मिलेगा, पोस्ट कौन कौन सा है, डॉक्यूमेंट कौन कौन सा लगेगा, एज लिमिट क्या है, सिलेक्शन प्रोसेस कैसा रहेगा, इंपॉर्टेंट लिंक, ये सब कुछ आपको देखने के लिए मिलता है। चलिए हम एक एक करके सभी चीजों को देखने की कोशिश करते हैं।
जैसे सबसे पहले मैं हमेशा कहता हूँ, कोई भी जॉब अपडेट जब आप पढ़ोगे तो उसका नोटिफिकेशन नंबर को आप कलेक्ट करके रखिए। यहाँ पे नोटिफिकेशन नंबर हम लोगों ने मेंशन करते हैं ताकि ये आपकी जब फाइनल सिलेक्ट होगा, यानी आपको जब चयन किया जाएगा, आपको अपॉइंटमेंट लेटर दिया जाएगा, तब तक ये काम में आएगा। क्योंकि इसको आपको अलग अलग जगह दिखाना होगा। आप एडमिट कार्ड डाउनलोड करेंगे, जब आप एग्जाम देने के लिए जाएंगे, जब आप इंटरव्यू के लिए बैठेंगे, तो उन सभी केस में जो है ये नोटिफिकेशन नंबर आपको शो करवाना होगा कि भाई या फिर सर मैंने इस नोटिफिकेशन के तहत हमने अप्लाई किए थे, तो अभी मेरा क्या स्टेटस है। अब थोड़ा सा नीचे चलते हैं, यहाँ पे important date and application fees के बारे में दो टैब बना के रखा गया है। यहाँ पे देखिए इंपॉर्टेंट डेट है, यहाँ पे एप्लीकेशन फीस। इंपॉर्टेंट डेट के अंदर ये यहाँ पे जो ऑनलाइन अप्लाई है वो स्टार्ट हो चुका है 3 अप्रैल 2023 से और ये चलने वाला है 3 मई 2023 तक, यानी कि ये एक महीने की टाइम ड्यूरेशन के अंदर आपको अप्लाई कर देना है। साथ में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे नीचे और थोड़ा सा आएंगे तो यहाँ पे जो फीस रहेगा उसको सबमिट करने का डेट जो है एक दिन जो है एक्सटेंड किया गया है। और उसके बाद अब अगर आप एडिट करना चाहे आपका एप्लीकेशन, अगर आपने किसी भी जगह गलती की हो, उसके लिए विंडो ओपन किया जाएगा 7 तारीख से, यानी 7 मई से 8 मई, यानी 7 मई और 8 मई, यानी 2 दिन जो विंडो आपके लिए ओपन रहेगा जब आप यहाँ पे एडिट कर सकते हो। साथ में आपका जो सीबीटी होने वाला है उसका भी डेट यहाँ पे जो बताया गया एक्सपेक्टेड डेट एसएससी की ओर से कि जुलाई 2023 के अंदर जो आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट हो जाएगा। ओके, टायर 1 का और टायर 2 के बारे में कोई नोटिफिकेशन अभी तक, मतलब नोटिफिकेशन में कुछ क्लियर नहीं बताया गया है, उसके लिए नेक्स्ट नोटिफिकेशन का इंतजार हम लोगों को करना होगा। और जब नो-, जब नेक्स्ट नोटिफिकेशन आएगा इसी चैनल की मदद से और इसी वेबसाइट की मदद से आपको अपडेट दिया जाएगा, तो इस वेबसाइट और इस चैनल के आप परमानेंट सब्सक्राइबर बन सकते हो। उसके बाद थोड़ा सा राइट की ओर देखते हैं तो यहाँ पे एप्लीकेशन फीस के बारे में बताया गया है कि एप्लीकेशन फीस कितना रहेगा। देखिए S C, S T, P W, V D and E S M candidate लोगों के लिए कोई भी फीस नहीं है। उसके बाद अदर्स जितने भी कैंडिडेट हैं उन लोगों के लिए सिर्फ जो है 100 रुपीज की फीस है। और ये जो फीस है जब आप ऑनलाइन फॉर्म सबमिट करेंगे उस टाइम आपको जमा करवाना होगा। तो जब आप जमा करवाएंगे तो उसका कोई ना कोई मोड तो होना चाहिए। यहाँ पे मोड भी बताया गया, देखिए credit card, debit card, net banking, या फिर आप जो ऑफलाइन कैश जमा करवा सकते हो एसबीआई के ब्रांचेस में, और उसके बाद उसका चालान को भी आप सबमिट कर सकते हो। अब आप थोड़ा सा नीचे चल के देखेंगे तो यहाँ पे वैकेंसी डिटेल्स के बारे में बताया गया, जो मैं शुरुआत में आपको बताया था। टोटल वैकेंसी जो है 7,500 अभी के लिए ये अप्रोक्स है, बाद में ये प्लस भी हो सकते हैं, इसके साथ और भी बहुत सारे एक्स्ट्रा, अ, जो वैकेंसी है वो ऐड हो सकता है। उसके बाद जॉब लोकेशन देख सकते हो कि ऑल ओवर India में कहीं पे भी जो आपका जॉब हो सकता है। शायद आपका जो जोन वाइज होता है, मतलब कि एसएससी का जोन होता है, 9 जोन है एसएससी के अंदर, तो उन जोन वाइज आपको जो आपका वैकेंसी मिल जाएगा। एप्लीकेशन मोड जो है ये ऑनलाइन है, जॉब टाइप जो है ये परमानेंट जॉब है, किसी प्रकार का कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस जॉब ये नहीं है। कहाँ का कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं तो ऑल ओवर India से कैंडिडेट्स यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। अब आप थोड़ा सा नीचे आएंगे तो पेमेंट स्केल के बारे में यहाँ पे बताया गया है। देखिए 25,500 से आपका सैलरी शुरू हो सकता है और आपका जो पेमेंट के और आपका जो मैक्सिमम सैलरी है वो 1,51,000 तक की हो सकता है।
और थोड़ा सा नीचे आए तो यहाँ यहाँ पे देखिए जो पोस्ट है वो वेरियस पोस्ट है, दैट्स मीन कि अलग अलग पद आपको मिल सकता है। जो टोटल पद है उसके बारे में क्लियरिफिकेशन नहीं है, फिर भी मैं आपको बता दूं कि साढ़े सात हजार के आसपास जो है अप्रोक्सीमेटली यहाँ पे अंद, मतलब अंदाजा किया गया है, इतना सारा वैकेंसी निकल कर आया है। जो क्वालिफिकेशन चाहिए वो तो हमने बता ही दिया कि आपका बैचलर डिग्री आपके पास यानी स्नातक का डिग्री आपके पास होना चाहिए। थोड़ा सा नीचे आए तो डॉक्यूमेंट कौन कौन सा लगेगा जब आप ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए जाएंगे, तो यहाँ पर उनका लिस्ट बताया गया है, आप इस पेज पे जरूर विजिट कीजिए और इसको अंडरस्टैंड कर लीजिए। एज लिमिट की बात करें तो आपका जो मिनिमम एज है 18 वर्ष और मैक्सिमम एज जो है 32 ईयर्स होना चाहिए। सिलेक्शन प्रोसेस जो है यहाँ पे दो दो परीक्षा होगा, कंप्यूटर बेस्ड दो परीक्षा होगा, टायर वन का होगा और टायर टू का होगा। उसके बाद जो आपको फाइनल सिलेक्ट कर लिया जाएगा। इंपॉर्टेंट लिंक के अंदर आपको उन सभी लिंक मिलता है जो पीडीएफ मैंने शुरू में आपको दिखा रहा था, उसको अगर आप डाउनलोड करना चाहते हो तो यहाँ पे क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हो। एसएससी का ऑफिशियल वेबसाइट विजिट करना चाहते हो तो यहाँ पे क्लिक करके विजिट कर सकते हो। अगर आप ऑनलाइन अप्लाई करना चाहते हो तो आप यहाँ पे क्लिक करके अभी शुरू कर सकते हो। मैं डेमो दिखाऊंगा आपको कैसे आप ऑनलाइन अप्लाई करेंगे, क्या है तरीका। उसके बाद थोड़ा सा नीचे आएंगे तो यहाँ पे देखिए अलग अलग डिटेल्स को और भी जो यहाँ पे समराइज किया गया है, जैसे यहाँ पे एज लिमिट के लिए कौन कौन सी पद है उसके बारे में देखिए, assistant auditor, assistant account officer, assistant section officer, inspector, उसके बाद एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट, तो इन सब के लिए यहाँ पे एज लिमिट जो अलग है 18 से 30। Assistant section officer, sub inspector लोगों के लिए 20 से 30। तो एज लिमिट को भी आप यहाँ पे थोड़ा सा देख देख सकते हो कि आप कौन से पद के लिए आवेदन कर सकते हो, उसके हिसाब से अलग अलग एज लिमिट यहाँ पे समराइज किया गया है। अब थोड़ा सा और नीचे आए तो सिलेक्शन प्रोसेस मैंने बताया था आपको शुरू में कि टायर वन होगा। टायर वन में क्या रहेगा, टायर वन का जो सिलेबस रहेगा वो है ऑब्जेक्टिव टाइप चॉइस का क्वेश्चन रहेगा। टायर टू में paper one and paper two and paper three का जो है सीबी सीबीटी होगा। उसमें पेपर वन में क्या रहेगा, compulsory for all post, paper two के लिए कुछ कुछ अलग अलग पोस्ट के लिए आपको ये पेपर टू देना होगा। पेपर थ्री भी जो है कुछ अलग अलग पोस्ट के लिए आपको पेपर थ्री देना होगा। तो आई होप कि आपके अंडरस्टैंडिंग में बेहतर तरीके से आ रहा है। मेरा काम है कि आपको हुक करना कि भाई जाओ यहाँ पे वैकेंसी निकल कर आ रहा है, और आपका काम है कि उस वैकेंसी को देखना और उसको अगेंस्ट काम लेना, क्योंकि हम यहाँ पे सभी डिटेल चर्चा करेंगे तो वीडियो घंटे डेढ़ घंटे की बन जाएगा। उसके बाद थोड़ा सा ऊपर की ओर फिर चलते हैं और ऑनलाइन अप्लाई करने की जो प्रोसेस है उसको अंडरस्टैंड करते हैं। आपको क्लिक करना है अप्लाई ऑनलाइन का, उसके अंदर जैसे क्लिक करेंगे आपके सामने एसएससी का वो पोर्टल ओपन हो जाएगा। और एसएससी का ये मेन वेबसाइट ओपन हो जाने के बाद अब देखिए यहाँ पर ना आपको लॉगिन सेक्शन मिलता है। अगर आप पहले एसएससी किसी भी फॉर्म भरे थे तो उसका जो है आप रजिस्ट्रेशन आईडी एंड पासवर्ड डाल के आप यहाँ पे एंटर कर सकते हो। अगर आप बिल्कुल नए हैं तो आपको यहाँ पर नीचे आना है और नीचे आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा न्यू यूजर रजिस्ट्रेशन नाउ। मान लेता हूं कि आप नए यूजर हो तो आपको इसके अंदर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे देखिए यहाँ पर जो है तीन स्टेप में आप रजिस्ट्रेशन को कंप्लीट कर सकते हो।
थोड़ा सा नीचे आ जाइए और यहाँ पे अपना डिटेल फिल कीजिए। जैसे for example do you have a Aadhaar, तो आधार तो अभी मैंडेटरी है, सबके पास आधार है तो इसको आपको टिक करना है, यानी इसके अंदर आपको क्लिक करना है, आधार नंबर यहाँ पे डालना है, वेरीफाई आधार नंबर करना होगा ओटीपी के थ्रू। उसके बाद आपको एक आईडी देना होगा, उसका टाइप देना है, आईडी का नंबर देना है, नेम डालना है आपका। तो इस तरीके से आप आगे आगे प्रोसेस करते जाएंगे और तीन स्टेप के अंदर जो आप एसएससी के अंदर रजिस्ट्रेशन कर लेंगे। जैसे आप एसएससी के अंदर रजिस्ट्रेशन कर लेंगे, आपका डॉक्यूमेंट्स तो यहाँ पे सबमिट हो गया। अब आपके सामने एसएससी सीजीएल का वो वैकेंसी दिखाई देगा जहां पर क्लिक करके आप अपना फॉर्म को सबमिट कर सकते हो। I hope कि मेरा जो काम था, मैं हमेशा कहता हूं कि मान लीजिए ये कोई गवर्नमेंट बॉडी है और ये आप है और ये मैं हूं, तो मेरा काम है कि आपको हुक करना कि भाई जाओ इस गवर्नमेंट सेक्टर के अंदर वैकेंसी निकल कर आया है, उसको अंडरस्टैंड करो और मैं जितने सारे वेब पेज रेफर करता हूं उसको विजिट करो और उसके बाद उसके अगेंस्ट आप काम करो। तो I hope कि इस वीडियो को देखने के बाद आप जरूर से जरूर जो है इन सब काम को करेंगे। मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जो आप इसी तरीके से वीडियो पाने के लिए चैनल के साथ जुड़ सकते हो और इस वीडियो को लाइक और शेयर करके अपने सोसाइटी में इंप्रेशन बढ़ा सकते हो।